आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में देखते हैं कि अगर आप अपने zerodha kite का पासवर्ड भूल चुके हैं तो उसे कैसे रिस्टोर कर सकते हैं या फिर यूँ कहें कि कैसे उसे लॉगिन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और हम ये देखेंगे कि किस तरीके से बिना पासवर्ड के zerodha kite में लॉगिन कर सकते हैं। सबसे पहले आपको zerodha का एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड देखने को मिलेगा और यहाँ पर सिंपली आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। पहला ये है कि आप सिंपली यहाँ पर अगर आपको User ID वगैरह याद है, Password याद है तो आप यहाँ पर डालते हैं और लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन कर लेते हैं। लेकिन अगर आप भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पर नीचे forgot user ID and password का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा। अब इस डैशबोर्ड पे आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ये कि आप अपना User ID भूल चुके हैं, मतलब कि जिस User ID को डालकर आप लॉगिन करते हैं आप वो User ID ही भूल चुके हैं, तो उस केस में ये पहला वाला ऑप्शन जो है ये सिलेक्ट रहेगा। लेकिन अगर आपको अपना User ID याद है लेकिन आप अपना Password भूल चुके हैं तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो है नीचे आप क्या करेंगे कि आपको User ID भी याद नहीं है तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे कि भाई मुझे User ID याद नहीं है। लेकिन अगर User ID याद है तो आप ऊपर वाला ऑप्शन सिलेक्ट रखेंगे और यहाँ पर User ID अपना आप डालेंगे। User ID डालने के बाद यहाँ पर आपको आपका पैन नंबर जो है, जो आपका पैन कार्ड है उस पर लिखा होगा, वो पैन नंबर आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। और इसके बाद आपके पास अगर आपके ईमेल अकाउंट का जो जीमेल या फिर कहीं ईमेल एड्रेस आपने डाला होगा उसका अगर आपके पास एक्सेस है और आप उसको लॉगिन कर सकते हैं तो यहाँ पर आप उस पर ओटीपी मंगा सकते हैं। लेकिन अगर आपका ईमेल लॉगिन नहीं हो रहा है या आपके पास आपके ईमेल की डिटेल नहीं है तो आपने जो मोबाइल नंबर यूज़ किया होगा उस मोबाइल नंबर की डिटेल आपके पास होगी, तो यहाँ पर आप एसएमएस पे क्लिक करके वो वाला एक्टिवेट कर देंगे। तो यहाँ पर हम एसएमएस पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर कैप्चा डालने का ऑप्शन आएगा। तो ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है, ये जो कुछ भी आप ये यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन बना हुआ है ये वाला, आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये कैप्चा बदल जाएगा। अब ये वाला कैप्चा आ गया तो आप ये वाला कैप्चा यहाँ पर डाल देंगे। तो जो भी आपके पास आएगा, अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आया दोबारा क्लिक कर देंगे, ये बार बार बदलता रहता है। तो एक एक करके हम ये सारी डिटेल्स डाल लेते हैं फिर आपको बताते हैं कि आगे क्या स्टेप आपको लेना है। यहाँ पर हमने सारी डिटेल्स फिल कर दी हैं, हमने User ID डाल दिया है, पैन नंबर डाल दिया है और जो मोबाइल नंबर हमारे अकाउंट में है हमने सेम मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल दिया है। अच्छा, इस चीज़ का ध्यान बिल्कुल रखना कि यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर आपने अकाउंट में यूज़ किया होगा वही नंबर डालना है, कोई दूसरा नंबर नहीं डालना। तो हमने वो नंबर भी यहाँ पर डाल दिया है और यहाँ पर जो कैप्चा है वो भी हमने फिल कर दिया। अब हम यहाँ रीसेट पे क्लिक कर देंगे। नीचे हमने यहाँ रीसेट पे क्लिक कर दिया तो हमारे पास एक ओटीपी आएगा। अब इस ओटीपी को हमें यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो ये ओटीपी आ चुका है और हम इस ओटीपी को यहाँ पर डाल देते हैं। ये हमने ओटीपी डाल दिया और अब यहाँ पर हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने एक नए पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पर इजीली अपना एक नया पासवर्ड बना सकते हैं और नया पासवर्ड बनाने के बाद अब आप अपने उसी पासवर्ड से लॉगिन कर पाएंगे। तो हमने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है, हालांकि हमने जो पुराना हमारा पासवर्ड था हमने उसी पासवर्ड को रिपीट किया है। तो आप यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड रखना चाहें आप उस पासवर्ड को रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल दिया और यहाँ पर हम कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब आपको सिंपली यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे। इसके बाद पहला ऑप्शन होगा कि अगर आप कोई एक्सटर्नल मतलब ऐप के थ्रू इसको ऑथेंटिकेट करना चाहते हैं, जैसे टीओटीपी वगैरह की सर्विस होती है, अगर आप उसे इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, देखिए और टीओटीपी इनेबल करने वाला ऑप्शन, तो आप यहाँ पर मेथड टू का सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको टीओटीपी का यूज़ नहीं करना है, जो काइट मोबाइल है उसी का सिक्योरिटी फीचर यूज़ करना है मेथड वन, तो आप इसको यहाँ पर टिक लगे रहने देंगे और बस इसके बाद जो है आप सिंपली इसको यहाँ से क्लोज कर दीजिए। इसके बाद सिंपली आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर वापस आ जाएंगे और इसके बाद आप यहाँ पर अपना जो User ID है वो User ID यहाँ पर डाल देंगे और जो Password अभी आपने रीसेट किया होगा वो Password आप यहाँ पर डाल देंगे। तो हम एक बार यहाँ पर अपना User ID और Password डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पर User ID और Password डाल दिया है। अब लॉगिन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो है हमारे पास एक एसएमएस आएगा। हम उस एसएमएस को, मतलब कि जो ओटीपी आएगा उस ओटीपी को कॉपी करेंगे और वो ओटीपी हम यहाँ पर डाल देंगे। तो इसके बाद आपके सामने ये टू फैक्टर सिक्योरिटी वाला ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर इनेबल नाउ का ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पर सिंपली इस इनेबल नाउ पर क्लिक करना है और यहाँ पर फिंगर, फिंगरप्रिंट सेंसर का ऑप्शन आएगा, आप यहाँ पर वो लगा देंगे और ये जो है अब आपका लॉगिन हो चुका है, ऑथेंटिकेट हो चुका है और आपका जो काइट एप्लीकेशन है वो इजीली यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। तो इसी तरीके से अगर आपको आपका Password याद नहीं है, आप अपना Password भूल चुके हैं, तो आप अपने Password को यहाँ से रीसेट कर सकते हैं। और सेम ऐसे ही अगर आप अपना User ID भी भूल चुके हैं तो भी आप अपना User ID, जैसे मैंने आपको बताया था और दूसरा वाला ऑप्शन, वो सिलेक्ट करके आप User ID भी रिकवर यहाँ से कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक जरूर करें। और हाँ, एक चीज़ आपको बता दें कि अगर आप ये जानना चाहते हैं कि एक बेहतरीन तरीके का, अ, स्टॉक एनालिसिस वगैरह कैसे किया जाता है, तो इसके लिए जो है हमने एक कोर्स बनाया हुआ है। आप उस कोर्स को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं और काफ़ी कुछ आपको वहां पर सीखने को मिल सकता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। और ये वीडियो किसी भी तरीके से आपको इन्फ्लुएंस नहीं करता स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्योंकि वहां पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों को सीखना जानना जरूरी होता है। वो सारी चीज़ें सीखने जाने के बाद ही आपको किस तरीके का कोई निर्णय लेना चाहिए। तो इसी तरीके, इसीलिए कभी भी किसी वीडियो से बिल्कुल भी इन्फ्लुएंस मत होइए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.